एक बार की बात है, संघ में एक सफेद दाढ़ी वाला राजा था। केवल दो नागरिक ही मिलकर पूरे देश को चलाते थे। जब लोगों को समय से भोजन भी नहीं मिलता था तो ती, लोग तीनों प्रहर अपना अधिकार ही मांगते थे। लेकिन वो राजा केवल अडानी अंबानी के लिए ही नीति बनाता था, क्योंकि वो चौथी पास राजा था। वो हमेशा पांच वर्षों तक केंद्र पर शासन करता था, लेकिन कुछ राज्यों में छक्कों का भी प्रभुत्व था। वे अपनी पत्नी के साथ फेरों वाले ख्याल को भी भूल गया था। <clears throat> वो सफेद दाढ़ी वाला राजा कुल आठ केंद्र शासित प्रदेशों में से केवल दिल्ली के पीछे पड़ा रहता था, लेकिन वहां के पंचायत में भी वो नहीं जीत पाता था। दसों दिशाओं में सोचने समझने के बाद उसकी नजर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों पर पड़ी। तब जाकर उसने एक एक करके आंतरिक संबंध की चाल चली। उसके शासन में लोगों के पास एक दर्जन केले खरीदने के लिए भी पैसे नहीं बचे थे। और वो राजा आत्मनिर्भरता की झूठी संतावना से पूछता था कि तेरा व्यापार कैसा चल रहा है। उसके शासन में बेरोजगारी का वो दौर आ गया था कि अगर किसी की सरकारी नौकरी लग जाए तो वो सात की जगह चौदह फेरे ले सकता था। वो दस वर्ष शासन करने के बाद भी पंद्रह वर्ष तक शासन करने के लिए निर्वाचन में भाग लेता था। उसने सोलह वर्ष के ऊपर के उन लोगों के लिए ईडी और सीबीआई का विशेष प्रावधान कर रखा था जिन लोगों की भाषा उसे सता रही थी। उसने सोलह वर्ष के ऊपर के उन लोगों के लिए ईडी और सीबीआई का विशेष प्रावधान कर रखा था जिन लोगों की भाषा उसे सता रही थी। उसके शासन का सभी वयस्क व्यक्ति अघोषित आपातकाल ही मानता था। उसने अपने साथ प्रज्वल रेवन्ना को भी मिक्स कर लिया था। वो संविधान में संशोधन करने के लिए हमेशा 400 पार के सपने देखता था। उसी के इशारे पर राहुल गांधी पर अस्थायी रूप से फ्रेंच किस का आरोप लगा था। वो राजा प्रारंभ में 22 वर्षों से भी अधिक समय तक भिक्षा मांगकर खाया था। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। धन्यवाद।